हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Patwal job update में। आज हम बात करेंगे uttarakhand प्राथमिक शिक्षक भर्ती के बारे में। तो आप सभी जानते हैं प्राथमिक शिक्षक भर्ती का अभी तक कोई भी फैसला नहीं हुआ है छब्बीस सौ अड़तालीस पदों का। तो उसी के क्रम में सबसे पहले यहाँ पे बीएड ने सुप्रीम कोर्ट में याचिका दायर की थी, उसके बाद यहाँ पे एनआईओएस डीएलएड ने यहाँ पे याचिका दायर की थी। अब यहाँ पे शिक्षा विभाग के द्वारा भी सुप्रीम कोर्ट में याचिका दायर की जाएगी छब्बीस सौ अड़तालीस पदों पर आपकी जो वर्तमान जो गतिमान शिक्षक भर्ती है उसके बारे में। तो क्या है पूरी अपडेट, आपको पूरी जानकारी मिलेगी, आप वीडियो में बने रहिए। तो सबसे पहले हम इसको पढ़ लेते हैं, उसके बाद मैं आपको डिटेल से बताऊंगा। शिक्षक भर्ती के मामले में विभाग जाएगा सुप्रीम कोर्ट, एनआईओएस से डीएलएड पास अभ्यर्थियों पर रोक लगाने का मामला। राष्ट्रीय मुक्त विद्या विद्यालयी शिक्षा संस्थान एनआईओएस से DElEd diploma in elementary education कर चुके उम्मीदवारों के मामले में शिक्षा विभाग हाईकोर्ट के फैसले के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट जाएगा। हालांकि विभाग के इस फैसले से पहले ही बीएड प्रशिक्षित बेरोजगार सुप्रीम कोर्ट में याचिका दाखिल कर चुके हैं। शिक्षा विभाग ने वर्ष 2020-21 में सहायक अध्यापकों के छब्बीस सौ अड़तालीस पदों के लिए आवेदन मांगे गए थे। जिला शिक्षा एवं प्रशिक्षण संस्थानों से डीएलएड और बीएड पास अभ्यर्थियों के साथ ही एनआईओएस से डीएलएड कर चुके अभ्यर्थियों ने भी इसमें आवेदन किए थे। शासन ने 10 फरवरी 2022 को एनआईओएस से डीएलएड पास अभ्यर्थियों को इस मामले में भर्ती में रोक लगा, रोक लगा दी थी। इस फैसले के खिलाफ अभ्यर्थी हाईकोर्ट चले गए हाईकोर्ट चले गए थे। लगभग एक महीने पहले शासन के आदेश को हाईकोर्ट रद्द कर चुका है। इस शिक्षा विभाग विधि विधिक राय ले रहा है, जब विभाग की ओर से सुप्रीम कोर्ट में विशेष याचिका दायर करने का निर्णय लिया गया। मतलब अब शिक्षा विभाग की ओर से सुप्रीम कोर्ट में विशेष याचिका दायर दाखिल करने की यहाँ पर निर्णय लिया गया है। तो जो जो रविनाथ रमन है शिक्षा सचिव, उनके द्वारा कहा गया कि विधि विभाग का कहना है कि एनआईओएस से डीएलएड कर चुके अभ्यर्थियों के मामले में national counselling for teacher education ने कोई अधिसूचना जारी नहीं की, केवल पत्र जारी किया था। विधि विभाग की राय है कि इस मामले में सुप्रीम कोर्ट में विशेष याचिका दाखिल की जाए। पता चला है कि बीएड एवं कुछ अन्य पक्ष भी मामले में सुप्रीम कोर्ट गए हैं। शिक्षा सचिव रविनाथ रमन। तो अब मैं आपको डिटेल से बताता हूँ। सबसे पहले यहाँ पे बीएड ने यहाँ पे याचिका दायर की थी सुप्रीम कोर्ट में, उसके बाद बीएड के बाद एनआईओएस ने की थी। अब यहाँ पे शिक्षा विभाग के द्वारा कहा जाता है पहले कि हम सुप्रीम कोर्ट नहीं जाएंगे, क्योंकि हाई कोर्ट ने यहाँ पे कह दिया था कि एनआईओएस से डीएलएड अभ्यर्थियों का वर्तमान शिक्षक भर्ती में मौका दें। लेकिन अब यहाँ पे शिक्षा विभाग ने जो हाई कोर्ट का फैसला था उसके खिलाफ यहाँ पे विधि विभाग से राय मांगी थी कि हम किस टाइप से एनआईओएस अभ्यर्थी को शामिल करें। तो जो विधि विभाग है उनके द्वारा कहा गया कि एनआईओएस से डीएलएड कर चुके अभ्यर्थी के मामले में national counselling for teacher education ने कोई अधिसूचना जारी नहीं की थी, केवल यहाँ पे केवल यहाँ पे पत्र जारी किया था। विधि विभाग की राय है कि इस मामले में शिक्षा विभाग सुप्रीम कोर्ट जाए और सुप्रीम कोर्ट में विशेष याचिका दायर करें। तो आप सभी जानते हैं कि न ही बीएड को भी डेट मिली थी, न ही एनआईओएस को डेट मिली थी। अब शासन भी यहाँ पे, शिक्षा विभाग भी यहाँ पे विशेष याचिका दायर कर रहा है, जिसमें जो जो डीएलएड अभ्यर्थी हैं उनके खिलाफ। तो अब यहाँ पे सुप्रीम कोर्ट भी यहाँ पे शिक्षा विभाग याचिका दायर कर सकता है विशेष, और भर्ती प्रक्रिया और लंबित हो सकती है। और जो भर्ती प्रक्रिया आप शुरू होनी थी उस पर अभी लंबा वक्त लग सकता है। इसमें काफ़ी लंबा लग लग चुका है, आप सभी जानते हैं, लगभग सत्तर परसेंट भर्ती कंप्लीट हो चुकी है, उसके बावजूद भी इस पर आप लंबा टाइम लगेगा। और इस पर देखते हैं आप सुप्रीम कोर्ट में इसका क्या फैसला आता है, उसके बाद आपको इसके बारे में बताएंगे। तो फिलहाल भर्ती पर लंबा ब्रेक लग चुका है, तो जब तक इसमें कोई अपडेट नहीं आती है सुप्रीम कोर्ट से तब तक इसमें कोई अपडेट जारी नहीं हो सकता। तो बाकी आप सभी जानते हैं कि अब इसका फैसला सुप्रीम कोर्ट में होना है। जब इसकी डेट मिलेगी तो तीनों पक्षों को सुनने के बाद सुप्रीम कोर्ट अपना फैसला सुनाएगा। जो भी फैसला जिसके भी हित में आएगा उसको आपको बताया जाएगी। साथ ही आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब, शेयर और लाइक करें। धन्यवाद।